अपनी दुनिया आप बनाओ मनोक जदों साउं जान दे ता एक सुपना बेख दे उस दा सरीर ता बिस्तरे ते प्या हुं दे पर ख्याला वे चो दूर दूर दी सैर कर दे सुपने वे चो तरां तरां दे रंग बेख दे कदे हर आया वेख के बड़ा डर जान दे अपने आपनो ते अपनी जायदाद नो बचावन दे बड़े यतन कर दे जदों जाग जान दे ता हैरान दे के मैं ते आम इडर रहा सा असल विच्दे कुछ भी नहीं सी फिर किसे होर सुपने विच अपने आपनों एक सोने बगीचे विच वेख दे मन खुश करने वाले निजारे ठंडी हवा दे चौंके ते हरे आवल वेके मन बड़ा खुश हुन दे पर जदों जाग दे ता उसनों अफसोस हुन दे पर मैं क्यों जा गया इस सुपने ते बड़ा चंगा से जे मैं होर सुतारेंदा ता थोड़ी देर होर इस सुपने दा अनन्द लेलेंदा ये ता है सुपने दी ओ अवस्था जेड़ी आम तौरते हर बंदे नू दिस दिये ते आननाल विखन ते पता लगेगा के मनुख जिस दुनिया विच सुपने दी सैर कर दे ओ ते बिलकुल एक तुक है सारी सुपने दी दुनिया रची होई ता मनुख दी अपनी है आप ता बिस रहते प्याओ है ताड़े थे है ते सिर्फ ख्याली अगे गया है पर सुपने विच व अपने आपनो अपने सरीर दे नाली वेख दे कपड़े भी पाया हुंदे ना जेड़ी दुनिया उसने आप ख्याला विच पावसुपने विच पैदा कीती है आपने आपनो उस तो एक वक्री चीज वेख दे ता आपनी पैदा कीती हुए चीज समझ के उन्दे उते कोई हकूमत नहीं कर सकता बढ़के होंदे कोलों डर दे ते उसनों आपने आपतों बड़ी जोरदार जोरवाली चीज समझ दे डारपा में ख्याला में ची होए पर एना सच्चा ते जोरवाला हुंदे के जिस ताड़नूं पिछे चाड़ा आया सी ओदे उते वी असर हो जान दे देल तड़कन लग पेंदे ते डर नाल नीद खुल जान दी है जाके वेख दे नाता हड़ा आया हुए ते नाहीं उस दा डर फिर आखदाये ता कुझ भी नहीं सी मेरे अपने ख्याल ही मैंनों ड्रा रहे सन्सारा सुपना जिसनों सुपने दी अवस्था वेच्च सचा वेखदा सी ओचूठा साबत हो गया वो दे वेच कोई असलियत कोई जान जान बल नहीं सी हाँ लगदा जरूर सी ते सुपने वेच्च सच ही प्रतीत उन्दा सी होन सोचदाये जे मैं चाउदा ते हड रोक देंदा जान हड नों हटा के एक मिंट वेच्च सुकी जमीन पैदा कर देंदा क्योंके यह ते हमेरे अपना ख्याल वेच सी ते मैं जो चाहां अपना ख्याल बदल के उसनों कर सकदा साँ इससे तरह मनुख कई दा जरूर है ते आखदावी साच्चे पर सुपना वेखन लगयां सुपने दा जादू ख्यालां दी कोई पेश नहीं जान देंदा ओई बेवसी दी हालत फिर सुपने मेंच नजर आउं दी पामे असी इस सारी गल नो समझ चुके हैं आओ इस तों फाइदा उठान वास्ते जरा सोच नो होरुचा करके वेखिये कि यसी इस तरह कर सकने कि सुपना जाके वेखिये ते अपना हर ख्याल अपनी मर्जी नाल पैदा करके जे हो जे ही मर्जी दी दुनिया बना लईए आओ उन सुपने दी दुनिया तों जाग दी दुनिया वेच चलिए उस जाग दी दुनिया वास्ते स्री गुरु ग्रंट साहब जी दा ए फैसल है ज्यों सुपना और पिखना ऐसे जग को जान इन मैं कच साचो नहीं नानक बिन पगवान ए दुनिया बिलकुल एक सुपन है जिस विच जरा जिन्नावी शक नहीं हेगा सुपने वांग ए दुनिया हारवेले बदल रही है इस दी कोई चीज कायम नहीं मनुख ए दुनिया भी सुपने वांग बिलकुल आपनी रची होई नहीं समझदा ति आपने आपनू उस दा सिर्फ एक छोटा जा हैसाई समझदा दुनिया नो आपने वस वेच नहीं समझदा बलके आपने आपनू दुनिया दे वस वेच मैसूस करदा ति बेबस होके दुनिया दियां सब तकलीफानों कबूल करदा जरा गौण आडवे किये ता सच मुझ ए दुनिया एक सुपने वांग अपने ख्याल वेच वस रही है जो चीज इस वेच वेखो ख्याला वेच उसनू जो शकल दिती गई है पाव हर चीज तो पहला एक ख्याल है जिड़ा उस चीज उनू बढ़ाँदा है वो तस्वीर की है जिवें किसे चितर कार दे ख्याल नो शकल दे देती गई जिस मकान में चसी बैठे हैं हो की है साड़ा ख्याल इस मकान दा नक्षा कमरियां दी गिनती लंबाई चड़ाई घुसल खाने रसोई सब साड़ियां जरूरतां दे मताबक तैलना ख्याल बढ़ें ते फेर इना नो बढ़ाया गया मकान नो बनाओन वाले सारे मसाले इटना, चुनना, रंग, रोगन, द्रवाजे एभी सब ख्याल दे बने होए ने पामें साड़े ख्याल दे नहीं पर दूसरे लोकां दे ख्याल नालीते बना के ए चीजां लिएदियां, टिकाईयां, फिट कीतियां गईयां असी इना चीजानों ठीक है पैसे नाड़ खरी दिया है और पैसा कितों ले आया है मन लाओ जे असी कार खाना अपना चलोने है ता अपनी अकल दे ख्याल नाल चला के रुपईया कमाया है जह नौकरी वेच अपनी अकल दे ख्याल नाल कमाया है दुनियावी तरीके नाल, असी इसे तरहीं आखांगे, असी आपनी अकल ते ख्याल नाल कमाया और रुपईया देके, दूजियां दे अकल ते ख्याल इटां चुनना जहां कारदी शकल वेच लेया है, ये सिर्फ ख्यालां ता तबादल है, मकान वेच जो जो चीजां सी वेखनेया, ते आन करन ते साबत हो जाएगा, के ए सब अपने ख्यालां ता ही प्रिगटाव है, ते ख्यालां तो इलावा ते और कुझ भी नहीं, अपने वाकफ कारा नाल चंगा वरता हो, आम लोका नाल चंगा वरता करना, नौकरां ते अफसरावल इमानदारी दा सबूत, इस सारा कुझ साड़ी दुनिया नू चंगा बनोंगे, इस तो उल्ट करन ते साड़ी दुनिया पैड़ी ही बनेंगी, इस सब साड़े अपने ख्यालां दा प्रकाश है, होन तक थी विचार ने सानुए गल समझाई है के जिस तरह सुपने दि दुनिया विच वी कुझ असलियत नहीं थी, सिर्फ आपने ख्यालांदा प्रकाश हुन दे इसे तरह ए जागरत दुनिया दे विच भी कोई असलियत नहीं सिर्फ आपने ख्यालांदा ही प्रकाश ही दो में दुनिया बिल्कुल असली ते सचियां मलूम दियाने पर दो में नकली ते चूठियाने दो में अपने ख्याल दा ही परकाश ने ते दो में ही अपने वस्विच नहीं चल दिया सुगों असी नदे वस्विच होए होए बिमारियां ते मुसीबतां दा शिकार हो रहा दो में दुनियां अपनियां रचियां होईयां मलूम नहीं दिया बलके रचनवारी कोई होर शक्ती जाफ दिये जो साड़ेतों ज्यादा ताक्त वारे ते असी उस दे मतहत उस दे अदीन कम कर दें पाव सारी दुनिया असलियतों उल्टी नजर आ रही है जिमें सिरीगुरू अरजन देव जी माराज ने वरनन की था पैते निर्पाव डरता फिर है होंदी काव अन होंदी ही रह इस सब कोज एक पुलिक है जिस दा नाम माय है जिसने सारी दुनिया नो तोके वेचे रख्या हुए ते कुल बिमारियां ते मुसीबतां दी जड़ है असी वेख लिया कि ए दुनिया भी एक सुपन है ते चूट है चूटी ओ चीज होंदी है जड़ी हार वक्त बदल दी रवे कदे काइम ना रवे सची चीज होंदी कदे ना बदले एक जैसी रहे काइम रवे ये दुनिया ते हर पल हर छिन बदल रही है कोई चीज इस दी काइम नहीं बादिशाईयां बदल रही हाने निजाम बदल रहाने अफसर बदल रहाने कारदा नक्षा हारवेले बदल रहा है रोज नित नमियंगला पैदा हो रहीयान है इत्वं तक के मनुकदा सरीर वी बदल रहा है पाव के कोई भी चीज तबदीली तों पिना नहीं है भी कड़ी दिया सुईयाँ पावें तुर दियां नहीं दिस दियां पर तुर रही आने इस तरह जड़ियां चीज़ां जल्दी बदल दियां नहीं दिस दियां और भी एक समय बाद बदल दियां होई यां दिस बैण गिया फिर समझ आई के सच मचो दुनिया सची नहीं इस बदल दी दुनिया वेचा सी कि मैं उमीद कर सकते हैं कि सानू कोई चीज पकी मिल सकेगी आम तार ते सानू सरीरक अरोगता चाही दिये ठीक लोड़ां पूरियां करनवास ते पैसे दी लोड़े मन दी शंती ते परवार वेचा सोख दी लोड़े हर काम वेच कामयाबी ते इज़दी लोड़े ते सब तो उच्छी लोड़ है नाम दे आसरे ते मन हरवेले खेड़े ते अनन्द वेच रहे एस सब चीजां सानू पकियां चाही दियाने असी ए नहीं चाहूं दे के ए चीजां आउन जान वालियां बढ़ियां रहेन बढ़के चाहून आँ के पके ताउरते साड़े को ओड़ रहेन पर बाउत निरास्ता हुं दी है ज़दों असी ए वेखनिया के इस बदल दी होई दुनिया वेच जित्थे कोई चीज़ भी सदीवी नहीं ओथे सानू कोई पकी चीज़ भी कदे नहीं मिल सकती इस निरास्ता वेच फिर आओ जरा गुर्बानी वाले पासे चल देयां महान पुर्खां दे बचनातों इलावा इस दुनिया दियां तकलीफां दा कोई ठीक इलाज नहीं हुंदा उसे शब्द नु पढ़के फिर वीचारिये ते आपनी चत्राई छड़के एक अंजान बच्चे वांग वाई गुरू दा आसरा लईये ता पता लग जाएगा कि साड़ी मुश्कल दा पूरा हल शब्द वेचीते है गुरू जी ने उसे शब्द वेच क्या सी इनमे कच साचो नहीं नानक बिन पगवान पाव इस दुनिया वेच कुछ भी साच नहीं पर सची चीज एक वाई गुरू है जैसी इस बदल दी दुनिया वेच कोई चीज पकेता औरते हासल करनी जाओ नहीं ताँ दुनिया दे चूठे सुपने विचो निकलके वाहई गृू दे साच खणड वाल आईए जैस तो आखो कि सुपने दी बेवसी वाली हालत विचो निकलके जाग दी हालत विच आईए जो के साच खंड है ये पढ़के के साचखंड दारस्ता बड़ा लंबा होवेगा किते कबरा आना जाये हो साचखंड किसे दूर वस्दी होई थांदा ना नहीं ये मनदी अवस्थ है जेड़ी एथे इसे थांदे बैठियां हासल हो सकती है अशीं वेख चुकें के दुनियां दियां दो में हालता सुपना वी ते जागरिता वस्था ख्यालां वेच वासरियांने अधे ये दुनियां साड़े ही ख्यालां दा प्रकाश है अशीं मुसीबतां दूर नहीं कर सकते क्योंके माया ने एक इस तरह दा पुलिखा पाया हुए है कि आसी अपने ख्यालां दी रचननों आपने वस्विच नहीं रख सकते ते किनिया सारी खुशियां जिडियां सी कोशिश करके हासल कर दे है बहुत जल्दी साड़े कोड़ों तिलक जान दी आने मुसीबतां दी मां ते माया है ते माया वाइगरू दी गैराजिरी दा नाम है खुशियां सब वाइगरू कोड़ों आँदियां ते वाइगरू नो हरवेले हाजर नाजर वेखना ते अपने आपने आपनो उस दी जोत वेखना ए समू खुशियां दा कारणे ता फिर मुसीबता नू हटाउन दा ते खुशी ले आउन दा एक कोई तरीका जा नुस्ख है के वाईगरू नू सदा हाजर नाजर मैसूस करिये वाईगरू नू हाजर वेखन नाल उस दी गैर हाजरी जा माया आपई हट जाएगी वाईगरू सरव्यापक है ते उसनू मजूद वेखना एक एहोदे सचाई है जेड़ी हमेशा काएं में सिरी गुरू अरजन देव जी पंजबे सत्गुरू आखदेने दुख नाठे सुख सहज समाए अनंद अनंद गुन गाया अपनी दुनिया आप बनाणवास थे वाईगरू नो हर वेले हाजरा हजूर वेखिये उस दी जोत अपने अंदर ते चारे पासे वेखिये उस जोत दी प्रबल ते गल्ती ना करनवाली शक्ती नो कुल कम कर दिया होया वेखिये ते महसूस करिये मान तुन जोत सरूप है अपना मूल पच्छाण वाईगरू अनंद सुरूप है इस वास्ते सब पासे अनंद ही अनंद नजर आएगा वाईगरू दी हाजरी विच माया अलोप हो जावेगी ते बीमारी, बेचैनी, थोड़ ए सब तकलीफां कि ते नजर भी नहीं आउन गिया जे अब आस पूरा ना होवे, अते माया किसे रंग विच आके शकल दिखावे ता एदे कोड़ों डरो बिल्कुल नहीं ता एह होर वद तकलीफ देवेगी इसनों जिन्ना ममूली समझोगे न एउने ही निर्बल हो जाएगी वाइगरू दी हाजरी ते मजूदगी पाव वाइगरू हरवे ले हाजर नाजरे हुन उस दी हाजरी नू असी याद करिये पाव सिम्रन दी अवस्था नो होर ज्यादा अपने ख्यालना वेच पक्का कर लवो जे ए गल यतन करन ते हासल ना होवे ता मुड़ मुड़ कुशिश करो जदों तक सफलता ना हो जाए ये अवस्था पैदा करन नाल के असी साचखंड वेच पहुंच गया जित्थे केवल वाईगरू ही वाईगरू है ते उस दी जोत ही सड़े अंदर कम कर दिये ते जोत वेच पूरी शक्ती कम करन दी है जोत वेच कोई गलती नहीं कोई कमी नहीं आओ होन एथे जरा अपनी दुनिया आप बनाई है जोत दे चानन नाल सरीर राशन हो गया है सब हनेरे ते मैल निकल गई है सरीर दे कुल रोग दूर हो गया है नहीं जोत दा नूगर मौजूद होन दें कोई बीमारी सरीर लगी नहीं सकदी बीमारी ते सिर्फ एमें माया दा रूप है जिमें चानन आओं दें हनेरा पज जन्द है एसे तरह बीमारी वाईगरू दी जोत दे सामने टेक नहीं सकदी वाईगरू दी जोत अटल है इसलिए सेत भी अटल है कदे बीमारी आई नहीं सकदी असी सिर्फ इस अवस्था नो कायम रखन दा यतन करने बाकी सब कुझ आपे हो दाएगा साच खंड दी इस अवस्था वेच बैठियां खोदगर्जी गुस्सा बिमारी थोड़ सब किसम दे पाप पैड़े कम सब बुराईयां आपे ही खतमोणियां शुरू हो जान दियाने ते मान ते तानवेच ठंडक ते चैन आउनी शुरू हो जान दिया ते एह हो इस अवस्था वेच त्रक्की दिया निशानियाने जीवें जीवें त्रक्की करोगे तमें तमें चैन ते अनंद वददा जावेगा ते माया दियां कुल भीमारियां हट दियां जान गियां साचखंड दी अवस्था विच बैठ्या किसे चीज दी थोड़ नहीं हो सकती क्योंके साचखंड विच किसे चीज दी थोड़ है यही नहीं जरा त्याननाल वेखो ना समझ आ जायागी कि प्रमेशर ने ते साचमुच मुकम्मल साचखंड बना है सूरज लखां क्रोडा सालांतों अपनी रौशनी ते आपना तेज दे रहे है जिनना खर्च कर दाया और ना उसनों होर मिल जान दाया कमी नहीं हो दी जमीन क्रोडा मन अनाज ते सबजियां कोडा तेल गंदक ब्यंत चीजां पैदा कर चुकी है पर कदे कमी नहीं हो दी इंसान नों भी पैदा करन तो पहला उस दी जरूरदियां सब चीजां हवा पाणी अन उसलिए पैदा कीता हुए है पर इंसान माया दे तोके विच बैठा हुए हर चीज दा करता आपने आपनों समझ दे क्योंके मानविच लोब है जिस करके हर पास से उस लोब दे मताबक थोड़ वेख दै जदों अवस्था ठीक हो जावे अते वाई गुरुतों इलावा हो और कोई करता ना वेखे ता सब थोड़ां दूर हो जान गिया विखो सिरीगुरु अर्जन देव जी इस तरहां समझाओ देने काहे रे मन चितमे हैं उद्दम जां आहर हर जीओ परिया सैल पत्र में जन्त उपाए तांका रिजक आगय करतरिया फिर इसी शबद विच आखदेने उड़े उड़ आवे सै कोसां तिस पाच्छे बचरे छरिया तिन कवन खलावे कवन चुगावे मन में सिम्रन करिया इस तरहां साचे खंड विच बैठन नाल वायगरू जपन नाल ते वायगरू दी हाजरी विखन नाल आपने अंदर थे आपने आले द्वाले जोत दा प्रकाश ते सारा काम उसे जोत नुँ करदें विखन दी अवस्था तारन करन नाल मन वेच शंती अते अनंद अते प्रवार वेच सुख ते कारोबार वेच त्रकी दा नतीजा नजर आउना अटल है ए है वाईगरू दा सिम्रन ए है साचखन दा निजारा ते ए है आपनी दुनिया आप बनावना इस तरह कीतियां मायादियां कुल तकलीफां खतम हो जान गियां ते मनु सदीविश शांती ते अनंद दा रस्ता लब पवेगा ए है वाईगरू नाल प्यार पाउन ते सिम्रन विच उच्चे चडन दी पौड़ी सब किछ कर मैं बाहर ना ही बाहर टोलै सो परम पुला ही गुर्पर साधी जिनी अंतर पाया सो अंतर बाहर सुहला जीयो कर दोुह. कर दो ते सिम्रा